बिस्मिल्लाई रख्मान वहीम असलाम वालेकूम एवरिवन वेलकम टू दी चैनल कुप विशावी तो आज मैं आपके लिए अनार के जूस की रसीपे लेकर आई हूं जो ब्लट वर्चर को नॉर्मन रखता है ब्लट की कमी को रिकवर करता है बहुत मज़े का बनता है चले गईता हैं ना टिआ कि चारा मिने अ हाफ केजी आनार लिया जैसे मैं जी तरीके से चील लिया है है वन टीजपून ब्लेक सॉल लिया है तो सबसे पहले हम अनार को ग्राइंड कर लेंगे पानी डाल कर तो हमें यहाँ पर तक्रीब बन पानी लेना होगा एक ग्लास तो देखें आप हमें एक ग्लास पानी लिया है ठीक है तो चलें सबसे पहले हम अनार को ग्राइंड करते हैं मशीन में डालकर तो यहां देखें मैंने मशीन ले लिए और अब हमें इसमें सबसे पहले अनार एट करना है तो यह बहुत मज़े का बनता है अगर आपको बलड की कमी हो गई है तो आप अनार को जूस बनाएं इससे बहुत आपको इफाका होगा तो अनार शर्जम और ये चीज़ हैं ब्लैट की कमी को दूर करती है ठीक है तो यह अनार हम पूरा डाल देंगे इसके अंदर यह देखें इस तरीके से और इसमें हम पानी एट कर देंगे अचा यह मैंने पूरा ग्लास नहीं बढ़ा है मतलब हम थोड़ा सा रहने देंगे एक ग्लास से थोड़ा सा कम बस अब यह पानी एट कर दिया और हम इससे ग्राइंड कर लेंगे तो चलें ग्राइंड करते हैं हमसे जैसे यह ग्राइंड हो जाएगा हम क्या करेंगे सिर्चान लेंगे तो हम इने चन्नी ले लिए अब उसमें हम यह हमारा पूरा मिक्स्चर वाइट करेंगे तक इसके जो सीर्च होंगे वह अपर हो रह जाएं और हमारा नीचे प्योर जूस आजाए ठीक है तो इस तरीके से चन्नी आपके पास कोई भी हो वह ले लें और अब हम क्या करेंगे यह जो सीर्च है इसे उपड़ी रख देंगे यह देखें इस पेट्रुला और कोई भी आपको से स्पून हो इसे पुछ करें ताकि सीर्च उपड़ी है जितना भी जूस हो वह बावल में निकल आए ठीक है तो इस तरीके से तो देखें गाइस हम फिर से अगेन हम मशीन में एट करेंगे तो बहुत सिंपल चीजों जब बहुत मज़े का दूस आपको गड़ में ही पीने को मेलेगा ठीक है अब हम इसमें एट करेंगे ब्लेक सॉल जो मैं बता चुकी हूं वन्टी स्पून है साथ ही हम इसमें एट कर देंगे शुगर यह भी वन्टी स्पून है और बस यह चीज़े एट करने के बाद अगेन हमें क्या करना है इसको क्रैंड करना है तो चलें जदी-जदी से कर लेते हैं यह देखकें यह आपामसे अग्राइन कर रहे हैं और इसलों के साथ हमाना जूस रेडिय यह देखें कितना सिंपल था अब हम गलैसिस में से निकालेंगे तो यह मैंने नीचे अनार बचा लिए और इस तरीके से हम जूस सेट कर देंगे तो इसे के साथ हमारा जूस बनके रेड़ी है अब हम इसे सर्फ करेंगे तो आपने देखा कितने सिंपल चीजों से यह बन गया तो बस यह रेसिपी जरूर प्राय करें आपको बहुत पसंद आएगा यह जूस तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें साथ मचों मेरा चैनल है कुक विशावी उसे सबस्क्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करने ताके मेरी न्यू रेसिपी आपको देखने को मिले तब तक के लिए लाह आफिस